बहुत प्यार से, इतना प्यार से जूता भिगो के मारा गया कि मज़ा आ गया। ये बात तो पक्की है कि इस फिल्म के बाद में बर्नौल की शेयर्स, बर्नौल की बिक्री आसमान को छूने वाली है। कई बार सरकार एडवाइजरी जारी करती है ना दिवाली के टाइम में कि पटाखों से दूर रहें, अपना हाथ न जला लें, पटाखे से जलने का खतरा रहता है। अब इन फिल्मों से पहले भी डिस्क्लेमर होना चाहिए, इस तरह की फिल्में चमचे ना देखें, जलने का खतरा रहता है। आप सभी को खम्मा घणी देख रहे हैं Rajasthani Reaction. Rajasthani Reaction में आज हम अभी कुछ देर पहले आई फिल्म सावरकर का ट्रेलर रिव्यू करेंगे। और अगर आप कहते हैं कि randeep hooda के बारे में बात करें तो randeep hooda के बारे में क्या ही कोई बात करेगा। अब मतलब इतना बड़ा एक्टर हो गए हैं randeep hooda, इस वीडियो के बाद आपको समझ में आ जाएगा, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो मैं अक्सर भूल जाता हूँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस चैनल को। आपका प्यार बहुत मिलता है मुझे, इतना मिला है कमेंट सेक्शन में welcome back किया है लोगों ने कि मुझे ऐसा लग रहा है बेटी वापस मायके आई है, <laughs> ससुराल बहुत दिन रह ली थी, वापस मायके आ गई। तो मैं बता रहा था कि ये सावरकर का जो है वो ट्रेलर आ चुका है, इसमें एक्टर हैं randeep hooda और शायद इन्होंने डायरेक्टोरियल डेब्यू भी किया। मुझे ये एक्टर ना, इनको मैंने चार्ल्स और मैं में देखा था, इनकी जो मूवी आई थी चार्ल्स और मैं, और उसके प्रमोशन में ये जयपुर आए थे, तब मैं इनसे मिला भी था, एक फ़ोटो अगर मुझे मिली तो मैं स्क्रीन पर लगाऊंगा। तो मुझे ये एक्टर इतने अच्छे लगते हैं ना, मतलब आप देखिए कि इनका ये हरियाणवी है, हरियाणवी एक्सेंट होते हुए इन्होंने चार्ल्स को जो पकड़ा था ना, उस कैरेक्टर को जो पकड़ा था, अपना लुक, अपना डायलॉग डिलीवरी, अपनी एक्सेंट, अरे भाई साहब, अगर कोई सच में फिल्मों का जानकार और फिल्मों का प्रेमी आदमी होगा ना तो randeep hooda की एक्टिंग से प्रेम कर लेगा। मैं तो कहता हूँ ये है मिस्टर परफेक्शनिस्ट, मतलब दूसरा भूल जाओ। मेरी वाइफ कह रही थी कि <laughs> randeep hooda ने तो अब तक इस पे काल कोठरियों पे पीएचडी कर ली होगी, सावरकर में काल कोठरी, इसमें सरबजीत में काल कोठरी। अच्छा, वो उसने एक बात और कही मेरी वाइफ ने कि मतलब randeep hooda इस तरह के एक्टर हैं कि वो कच्चे मिट्टी की तरह जाते किसी डायरेक्टर के पास में और वो उसे घड़े की तरह, डायरेक्टर घड़े की तरह, मतलब जैसा वो शेप देना चाहे वैसा वो शेप दे देता। इस तरह का एक्टर randeep hooda, भाई साहब बड़ी बात है। सर रणदीप जी, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, जो कि जानता हूँ मैं नहीं देख रहे, तो ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है आपके लिए। तो हम वापस फिल्म पे आते हैं। इन्होंने डायरेक्शन भी किया है, एक्टिंग भी करी है, डायलॉग लिखे या नहीं ये मैंने अभी पूरा देखा नहीं है, लेकिन अगर मतलब बात कहूँ ना कि मज़ा आ जाने वाला ट्रेलर है ये, लिटरली मज़ा आ जाने वाला, एक लेमैन की भाषा में मैं बोल रहा हूँ कि यार मज़ा आ गया।
और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
randeep hooda सिर्फ एक अकेले ऐसे बॉलीवुड एक्टर हैं, या बॉलीवुड के कोई भी पर्सनैलिटी, हीरो, डायरेक्टर, एक्टर, कुछ भी ले लो, जिसको मैं फेसबुक पे फॉलो करता हूँ, सिर्फ एक ऐसे हैं, एक लौते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि मैं रणदीप जी का कितना बड़ा फ़ैन हूँ। सरबजीत में तो इनको मतलब अवार्ड मिलना चाहिए था, अवार्ड छोड़िए इनको नॉमिनेशन नहीं मिला। सरबजीत में इन्होंने जो काम किया है ना, जो काम किया है ना भाई, उसका कोई सानी नहीं है। नॉमिनेशन कौन ले गया? अमिताभ बच्चन की बहू।
फिर पता लगा कि यार मिलना भी तो केवल फिल्म फेयर ही है, तो हमने सोचा छोड़ो यार मिलना भी तो फिल्म फेयर ही, कौन सा ऑस्कर है जो उसके लिए दुखी हूँ। लेकिन रणदीप जी मज़ा आ गया। यहाँ पे ना मेरे को Atal Bihari Vaapaye जी की कविता याद आती है जो उन्होंने सावरकर जी पर सुनाई थी। मैं आपको सुनाना चाहता हूँ, सुनिएगा। सावरकर माने तेज, सावरकर माने त्याग, सावरकर माने तप, सावरकर माने तत्व, सावरकर माने तर्क, सावरकर माने तारुण्य, सावरकर माने तीर, सावरकर माने तलवार, सावरकर माने तिल मिलाहट, सागरा प्राण तड़मड़ा। क्योंकि अब सावरकर जी मराठी थे तो अटल जी तो अटल जी तो कवि आदमी थे, तो उन्होंने बीच में मजा आ गया। तड़पती हुई आत्मा, सावरकर माने तितिक्षा, सावरकर माने तीखापन, सावरकर माने तिखट। ये सिर्फ अटल जी लिख सकते हैं, मतलब अटल जी वो भी सावरकर जी के लिए लिख रहे हैं, मज़ा ही आ जाएगा। मैं सावरकर जी के बारे में विकीपीडिया पर पढ़ रहा था, अपने आप को रिफ्रेश कर रहा था कि मैं कितना जानता हूँ सावरकर जी के बारे में। आप विश्वास मानिए, जब वो सेल्यूलर जेल में थे 1911 से लेकर 1921 तक, उनसे जो जो काम लिए जाते थे, अगर हम हमारी ज़िंदगी में 10% छोड़ो, अगर हमारी ज़िंदगी में उतना दर्द, उतनी यातनाएं, उतना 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 थर्ड डिग्री नहीं, फोर्थ फिफ्थ टेंथ डिग्री अगर हमारी ज़िंदगी में 1% भी आ जाए तो हम अगले दिन मर जाएं, हम पागल हो जाएं, हम हम कुछ क्या कर जाएं पता नहीं। अब मैं आपको बताता हूं जो कि सिर्फ विकीपीडिया पे लिखा हुआ है, इसके गहराई समझना कितना दर्द था। 7 अप्रैल 1911 को काला पानी की सजा पर सेल्यूलर जेल भेजा गया था वीर सावरकर जी को। वहां स्वतंत्रता सेनानियों को कड़ा परिश्रम करना पड़ता था। ये सिर्फ लिखा हुआ है एक लाइन, आप इसका अर्थ समझेंगे कितना कड़ा परिश्रम करना पड़ता होगा, आप सोच नहीं सकते। कैदियों को वहां नारियल छील कर उसमें से तेल निकालना पड़ता था। ये बहुत सिंपल सी लाइन है, लेकिन इसको जो करने बैठता ना वो जानता है कि उसकी जान निकल जाती, बस वो मौत मांगता है। यहाँ इन्हें कोलू के बैल की तरह काम में लिया जाता था और दलदल में फेंक दिया जाता था उस पहाड़ी और दलदली भूमि को समतल करने के लिए। और जो रुकता था उसके बैंतों ही बैंतों से, जैसा कि फिल्म के ट्रेलर में भी एक सीन है, randeep hooda भी बैंत मारते हैं, वो मारा करते थे। वो आप वो कमरा देख लेंगे, वो कोठरी देख लेंगे जहाँ पे सावरकर जी को रखा जाता था। और आजकल के लोग जिस तरह से सावरकर जी पर बात करते हैं, मुझे बहुत दया आती है, उन लोगों की सोच पर दया आती है कि उस, खैर इसमें गांधी के लिए भी बहुत कुछ कहा गया है। बहुत प्यार से, इतना प्यार से जूता भिगो के मारा गया कि मज़ा आ गया। गांधी बुरे नहीं थे, लेकिन उनकी अहिंसा नीति और है, है जिसने डायलॉग लिखा है ना भाई, चुम्मेश्वरी। चलिए अब सावरकर जी से उनकी फिल्म पर चलते हैं। फिल्म के कुछ पॉइंट्स हैं जो कवर होने, कुछ पॉइंट्स हैं जैसे कि फैक्ट्स पर फिल्म बनी हो। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं कि फैक्ट्स पर फिल्म बनी हो, क्योंकि कई बार बॉलीवुड जो है ना, बॉलीवुड अंततोगत्वा है तो सब बॉलीवुड ही, चाहे randeep hooda हो, चाहे आमिर खान हो, चाहे शाहरुख खान हो, यशराज हो, कोई भी हो।
ये लोग क्या करते हैं, दिखाने के चक्कर में, वो इमोशंस दिखाने के चक्कर में या जीवनी दिखाने के चक्कर में एक्स्ट्रा कर देते हैं, ओवर कर देते हैं। तो randeep hooda से वैसे तो मुझे पता है कि वो एकदम बैलेंस बना के चलेंगे इमोशंस का, जिस तरह से, क्योंकि चार्ल्स और सरबजीत भी मैंने देखी थी, बस ओवर ना करें, फिल्म में म्यूज़िक ना हो। जब सावरकर जी की ज़िंदगी में संगीत नहीं था तो हम उस बंदे की, उस क्रांतिकारी की, उस महान आत्मा की फिल्म में म्यूज़िक कैसे सुन सकते हैं। बैकग्राउंड म्यूज़िक हो, बहुत अच्छा लगेगा, इमोशंस में बहा के ले जाएगा, बस गाने ना हो कि नहीं, बस गाने नहीं चाहिए। फाइनल पॉइंट्स पे बात करें तो एक्टिंग, डायरेक्शन और स्क्रिप्ट, इन तीनों चीज़ों में ट्रेलर के अंदर एटलीस्ट मुझे कोई भी कमी दिखाई नहीं दी। तो ये ट्रेलर का रिव्यू सावरकर का आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए। देखते रहिए Rajasthani Reaction.